अभी हम लोग अपने होम सेशन मुजफ़ापुर में है और आज हमारी से पर चोटी सी जर्णी है बहुत ज्यादा लंबी जर्णी नहीं है और वो जर्णी है हम लोगों की अपने रेस इंडिया की लॉंगेस्ट डेली ट्रेन जानी अवद आसाम एक्प्रेस में और सबसे ज् का रणिंग अनुवर्सरी भी है यानि आज इसने अपने 36 साल कंप्लीट किया है अब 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 हमारी जानी आज सेकेंडेसी में है सोचे ज्यादा लबी चलनी है एक फिर फिर सेकेंडेसी में टिकेट लेना पड़ रहा है क्यों अपनी सेफटी के लिए अपने स्टैंडर्ड के लिए यह यह शे अप्रील लालगड से नहीं खुलती थी उस वक्त शायद यह गौहाटी और रखनों कहीं बीच में चलती थी इसका एक्स्टेंसन होता रहा नंबर भी चेंज होता रहा और आज क्यों के डेट में यह इंडिया की लॉंगेस डेली ट्रेंड बन चुकी है एन फर इसको ऑपरेट करती ह चलिए अंदर चलके और यह बिना देरिक किये से खुल चुकी है और हम लोगी जानी बहुत ज्यादा लंबी नहीं है सिर्फ हंड्रेट टू किलोमेटर की जानी है बड़ानी तक कि एक बार फिर कहुंगा क्या को इंसिडेंस है जिस टेंड में मैं स्टैवल कर रहा हूं कि आज उसकी अनुवर्सरी है और यह पीछे लालगर से आती है रूट है इसका वहां से पले पटिंडा जाती है वहां इसका रही घुमाता है और वहां पर इसका डीजल इंजन हटा के वापस एलेक्ट्रिक इंजन जोड़ता है और यह वह लालगर से चार किलोमीटर है और और क्या है कि पिर वहां भटिंडा पार करने के बाद उदर जिंद रोह तक देते हुए पुराई दिल्ली आती है जैन वहां से आगे बढ़ते हुए मुरादाबाद लखनव गोरकपूर देते हुए यहां मुझफ़पूराई अभी इसका अगला स्टॉपच समस्तिपूरा जो यहां से बावन किलोमीटर है इसके बाद दलसिंग सरा है फिर बरावनी चलिए मिलते हैं एक बार मैं आपको अंदर का वी व्यू दिखा दिखा आप सो टैट की कोविट का चेंग को रोका जा सके लेकिन वी वापस लग गया है अब तो यार बावन किलोमीटर की जरनी कवर करने के बाद हम लोग पॉल चुके हैं समस्तिपूर और यह हम लोग का समस्तिपूर डिवीजन का एक मात्र स्टेशन है और यहां ट्रेन अपने समय से आठ मिनट पहले पहुंची है खुलेगी तो टाइम पर ही ना यहां हम लोग की गाड़ी पार्शन पर पर आई है यह बावल में चार नंबर है और जैस आप देख रहा है अपना एलेश्बी रैक है इसके बाद दलसिंग सराय रुकेगी तो यहां से करीब 24 किलोमेटर दूर है इसके बाद बरॉनी यह अभी हम लोग दलसिंग सराय में है और यहां भी गाड़ी अपने टाइम सही है दो मिनिट पहले ही पहुंची थी और दो मिनिट का स्टॉपेज है इसके बाद इसका डाइट ली 27 किलोमेटर वाद बरॉनी में स्टॉपेज है जहां मैं उतर जाने वाला हूँ यह स्टेशन वापस सुंपू डिवीजन में पढ़ता है तो राइज हम लोग फाइनली बरॉनी पहुंच चुके हैं और यहां हम लोग समय से दस मेट पहले हैं पूछे तो आज ही मेरी रिटर्ण जर्णी भी है लेकिन अभी मैं शोर नहीं हूं कि कब तक लोटूंगा क्योंकि एक चोटा साथ काम है यहां जितनी जल्दी हो जाए तो उसके सबसे जो ट्रेंड मिलेगी और वैसे इसी के रिटर्ण वाली दाई बजए है वह अगर पकड़ा गई तो ठीक है अधर वाइस सीधे शे बज़े अगली गाड़ी है ठीक है चलिए आपको वापस आके डिसकस करते हैं तो वाइस वह स्टेशन बोड़ है यहां लगी है और यह आपको अधर का रिव्यू देख लिए हैं हम लोग बरॉनी आ चुके हैं स्टेशन और अभी करीब डेड़ बज़ रहे हैं और जैसा मैंने कहा था नहीं बज़े ही एक ट्रेन है तो उसमें टिकेट भी मुझे मिल गया लेकिन यह मुझे फस्ट एसी म कि इसी तरह से यह मेरी लाइफ की फस्ट जर्णी होगी फस्ट एसी क्लास में ट्रेन वहीं है अवाद आसाम नंबर बस चेंज हो गया है 15909 क्योंकि यह दूसरे डिलक्शन की है कि अधर का प्रिव्यू देख सकते हैं है तो आखिरकार हम लोगी ट्रेन आ गई समय से अभी करीब पांच मेंट के असपास लेड़ है यह यह लोग मोटिव से खीच रहा है और यहां हम लोगी गाड़ी चार नमर प्रिट्रॉम पर आई है कि दिखते हैं है कि यह लुक है अमलों का फस्टेश्य का बाहर और उधर अमलों का से्केंड एसी का पार्ट है और इधर एसी-टु का पार्ट है क्योंकि यह एचे वन है ना यानी एसीवन गम एसी-टू चलिए मैं आपको अंदर का इंटीरियर दिखाता हूं यह यहां से चड़ने की भी सुविदा है और अपर बर्थ यह बिसिकली लेश्बी कोचेज में ही ऐसा है अभी पता नहीं आई सिएफ कोचेज का कैसा है क्योंकि यह मेरी मेरी फस्टेसी में आज लाइफ में फस्टाइम जलनी है और याप सीट का भी साइज देख लिए कितना च लोड़ा है कि यह इसमें इदर लाइट की विसुदा दीव भी है जैसे ही सेकेंड एसी में रहती है यह इदर आपको फासा चोटा मोटा सवान रखने का भी जगा दिया है जैसे मॉडल्स हम लोग रिदान आ चुके हैं अपने स्टेशन पर यहां लोगी गारी दो नमर पर आई थी लेकिना घीड बहुत ज्यादा थी और इसी लिए तोरिज नहीं ले पाया को यह वाई यह नहीं सहाथ होती है मिलते है अकला ब्लाग्स में थैंक्यों